नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं sohan Sharma kitchen king. मैं हूं सोहन शर्मा और आज हम बनाएंगे बंगाली स्वीट्स मलाई चाप। तो चलिए शुरू करते हैं मलाई चाप बनाना। देखिए कितनी सुंदर मिठाई है, जितनी सुंदर मिठाई है उतनी ही खाने में टेस्टी है ये और बहुत ही आसानी से बन जाती है और ज़्यादा झंझट नहीं है। इसको देखकर ऐसे लग रहे होंगे कि बहुत सारी मेहनत होगी, बहुत सारा झंझट होगा, लेकिन नहीं, आपको एक कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है जो कि बहुत ही अहम है। एक चीज़ का अगर आप ध्यान रख लेंगे तो सारी बंगाली स्वीट्स आप आसानी से बना पाएंगे। देखिए कितनी सुंदर लग रही है। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिए। पहली बार हमारा चैनल देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही दबा दीजिए बेल आइकन का बटन। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं Bengali sweets malai chop बनाना। सबसे पहले मैंने गैस ऑन किया फुल आंच पे, उस पर मैंने एक लीटर टोन मिल्क चढ़ाया है। पैकेट वाला दूध लिया है दोस्तों मैंने, आप गाय का मिल्क ले सकते हैं, गाय का दूध ले सकते हैं। मैंने ये पैकेट वाला दूध लिया है और ये मैंने एक नींबू का रस लिया, एक बड़े चम्मच नींबू का जूस है ये, और इसके अंदर मैं एक बड़े चम्मच पानी डाल रहा हूँ। इसे मिलाकर रख देते हैं। जैसे ही दूध बॉईल हो जाएगा, हमारा दूध देखिए इस तरीके से बॉईल हो गया है, उफान आ गया है दूध के अंदर। तो हम धीरे धीरे ये नींबू और पानी का जूस जो हमने मिलाकर रखा था इसको हम दूध के अंदर थोड़ा थोड़ा करके डाल देते हैं और इसे चलाते हैं। गैस को धीमी आंच पे कर दिया है मैंने अभी। और इस तरीके से देखिए दूध अभी फटा नहीं है तो थोड़ा सा नींबू का जूस हमारे पास जो और बचा हुआ है वो भी हम डाल देते हैं। और इस तरीके से देखिए पूरा नींबू का जूस डाल दिया है। और अब आपको इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना, अगर आप दूध फाड़ना सीख गए तो सारी मिठाइयाँ आपके लिए इजी हो जाएगी। जो भी बंगाली स्वीट्स होती है, रसगुल्ले, रसमलाई वगैरह, चमचम, ये दूध फट चुका है तो अब तुरंत आपको एक लीटर ठंडा पानी इसके अंदर डाल देना है ताकि छेने की कंसिस्टेंसी वैसी की वैसी रह जाए। हमें सॉफ्ट छेना चाहिए होता है कि अगर ये छेना सॉफ्ट नहीं होगा तो मिठाई बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी। देखिए ये सॉफ्ट छेना है, गैस को मैंने बंद कर दिया है। अब मैं इसको नीचे उतार लेता हूँ और जल्दी सी जैसे ही दूध फट जाए जल्दी से आपको ठंडा पानी उसके अंदर डाल देना है। एक चलनी रखी है मैंने एक खाली बर्तन के ऊपर, उसके चलनी के अंदर मैं पूरा पनीर जो छेना है वो छान देता हूँ। देखिए पूरा छान दिया है और अब इस पानी को मैं हटा देता हूँ और दूसरे खाली बर्तन पे छेने को रख देता हूँ। तीन मिनट इसे ऐसे ही रहने दूंगा ताकि पानी इसका झड़ जाए। तीन मिनट बाद मैंने एक गीला सूती कपड़ा लिया, बिल्कुल पतला, और इस छेने को मैंने एक कपड़े के अंदर डाल लिया है और कपड़े के अंदर राउंड करके इसको इस तरीके से इसका पूरा पानी आपको निचोड़ के निकाल देना है। दबा दबा के पूरी तरीके से पूरा पानी, जितना भी पानी है इसके अंदर सारा निकाल देना है। अगर हमारा छेना सॉफ्ट होगा तो मिठाई बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिए। देखिए इस तरीके से आपको दो तीन मिनट लगेगी इस प्रोसीजर में और आप इस तरीके से पनीर को निकाल कर थाली में रख दीजिए। एक थाली लिए, उसके अंदर मैंने एक बर्तन लिया है, बर्तन के अंदर पनीर को मैंने निकाल दिया है। पनीर को अब कुछ देर रहने देते हैं और हम चाशनी चढ़ा देते हैं ताकि दोनों काम एक साथ हो जाए। गैस को मैंने फुल आंच पे ऑन कर लिया है और उसके अंदर मैं एक कप चीनी डाल रहा हूँ। ध्यान रखिए एक कप चीनी करीब 200 ग्राम चीनी है ये, और चार गुना पानी डालना है।
चार कप पानी डालूँगा। ये देखिए, चार कप पानी डाल के इसे धीमी मीडियम आंच पे मैं मेल्ट कर लूँगा चीनी को। इस तरीके से एक लीटर करीब पानी है ये पूरा, और धीमी चलाते हुए इस तरीके से चाशनी को बॉईल कर लेना है। अब देखिए चाशनी में जैसे ही उबाल आ गया तो हम इसका मेल हटा लेते हैं, क्योंकि हम वाइट रसगुल्ले बनाएंगे मलाई चाप के लिए, तो उसके लिए हमें अच्छी वाइट चाशनी चाहिए। तो मैंने एक चम्मच दूध डाला है, एक ही चम्मच डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। अब हम इसे उबलने देते हैं थोड़ी देर, दो तीन मिनट बाद ये चाशनी में जितना भी मतलब कचरा है वो सारा हट के ऊपर आ जाएगा। देखिए इस तरीके से, और इसको हमें हटा लेना है बिल्कुल धीरे धीरे एक चम्मच की मदद से पूरी तरीके से इसको मेल को हटा देना है। गैस को धीमी आंच पे करके ढक्कन लगा के हम रख देते हैं। और अब हम चलते हैं छेने की तरफ। छेने के अंदर हम एक चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल रहा हूँ। अगर कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप एक चम्मच, छोटी चम्मच मैदा डाल लीजिए। हथेली के नीचे के हाथ का जो नीचे का हिस्सा है उससे दबाते हुए इसे मसलना है हमें। देखिए छन्ना बिल्कुल सॉफ्ट है। अगर छेना कड़क हो जाए पनीर के जैसे तो आप उसके ना बनाए तो ही अच्छा है। इस चीज़ का भी आप ज़रूर ध्यान रखिए। छेना अगर जिस हिसाब से मैंने बताया उस हिसाब से अगर आप फाड़ेंगे तो बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। और फाड़ते ही उसके अंदर जैसे दूध फट जाए उसके अंदर ठंडा पानी ज़रूर डाल दीजिए ताकि छेने की कंसिस्टेंसी वैसी ही रहे। देखिए इस तरीके से मसल लिया मैंने एक दो मिनट करीब इस तरीके से इसे धीरे धीरे हाथ से हथेली से मैंने इसको मसल कर इकट्ठा कर लिया है। देखिए इतना सॉफ्ट है, बिल्कुल मक्खन के जैसे हो गया है ये मुलायम। तो अब हम इसके बॉल्स बना लेते हैं। और देखिए इस तरीके से हाथ में लेके मैंने इसके बॉल्स बना लेने हैं। सात आठ बॉल्स बनेंगे करीब इसके इस तरीके से। देखिए ये चार तीन सात बन गए तो सात और डबल हो जाएंगे ये, क्योंकि बहुत ज़्यादा बड़े हो जाते हैं। ये नॉर्मल रोटी के जितना पेड़ा है ये, इसको इस तरीके से हाथ में हल्के हाथ से मसलते हुए इसको एक हम गोल राउंड गोल बना लेते हैं इसका रसगुल्ला। देखिए इसकी शेप आप जैसे चाहे दे सकते हैं। मैंने एक एक शेप ये राउंड वाली दी है। इसके अंदर ध्यान रखिए इसको अच्छे से इसका टेक्सचर अच्छा होना चाहिए। थोड़ा बहुत भी कहीं जॉइंट हो तो उसको हाथ से आपको थोड़ा सही कर देना है। देखिए बिल्कुल परफेक्ट है। तो इसको मैं रख देता हूँ। और दूसरा एक लंबी शेप में भी हम बना लेते हैं। दूसरी, दूसरा पेड़ा लोया लिया मैंने छेने का और इसको हाथ में इस तरीके से घुमाते हुए सॉफ्ट हाथ से राउंड किया मैंने इसे और लंबी शेप दे देते हैं इस तरीके से। देखिए बहुत ही आराम से बनते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बस खाली थोड़ा ये है कि पकाने में थोड़ा टाइम लगता है और कोई झंझटबाजी नहीं है। छेना आप अच्छे से फाड़िए तो बहुत परफेक्ट बनेंगे, बिल्कुल कोई माथापच्ची वाली बात नहीं है इसके अंदर। देखिए इस तरीके से मैंने बना लिया, दो लंबी शेप में बना लिए, तीन और बाकी राउंड शेप में बना लिए हैं। ये बहुत बड़े बड़े हो जाएंगे तो इनको हम बाद में कटिंग भी करेंगे। तो देखिए अब चाशनी को मैंने धीमी आंच गैस किया था। अब इस पर देखिए थोड़ा थोड़ा ये जो हमने दूध डाला था धीमी आंच पे रहने से और भी इसके ऊपर मेल आ गया है, तो इसको भी हम हटा देते हैं। और हमारे पास जो रसगुल्ले हैं वो हम डाल देते हैं। गैस को तेज़ आंच पे कर देना है। अभी एंड तक गैस तेज़ आंच पे रहेगी, इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिए। ये तेज़ आंच में ही पकेंगे। सारे मलाई चाप के रसगुल्ले मैंने चाशनी के अंदर डाल दिया है। ढक्कन लगा देते हैं और गैस को तेज़ आंच पे ही रहने देते हैं। इस तरीके से देखिए, इस तरीके से पकेंगे ये। करीब चार मिनट बाद मैं इसे चेक करूँगा कि ये कहीं चिपक ना जाए आपस में, तो मैं चार मिनट बाद चेक कर रहा हूँ। देखिए इस तरीके से मैं हल्के से एक चम्मच की मदद से इन्हें थोड़ा इधर उधर करके देख लेता हूँ। नहीं, बिल्कुल परफेक्ट है, तो फिर से मैं ढक्कन लगा देता हूँ इन्हें और पकने देता हूँ अच्छी तरीके से। इस तरीके से हमें चार पाँच मिनट बाद बीच बीच में इन्हें चेक कर, मतलब चार पाँच मिनट में एक बार थोड़ा सा चेक कर लेना है। फिर मैंने एक फ्राई पैन चढ़ाया गैस पे, गैस को फुल आंच पे ऑन कर लिया है। उसके अंदर मैं चौथाई कप दूध डाल रहा हूँ, ताज़ा फ्रेश दूध है। और दूध के अंदर मैं एक छोटी चम्मच घी डाल रहा हूँ देसी। और ये हम मलाई चाप के लिए जो मावा होता है ना वो बना रहे हैं, जो अंदर मलाई होती है वो बना रहे हैं। आप इसकी जगह मलाई भी यूज़ कर सकते हैं, मावा भी यूज़ कर सकते हैं। दूध में जैसे ही उबाल आ गया तो मैं इसके अंदर जो आधा कप या milk powder डाल रहा हूँ, ये देखिए। और milk powder आपको उबलते हुए दूध के अंदर धीरे धीरे डालना है, नहीं तो लम्स पड़ जाएंगे, और इसे चलाते रहना है। देखिए इस तरीके से आप ये ताज़ा दूध की मलाई भी यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से मलाई को थोड़ा गर्म कर लीजिए, टाइट कर लीजिए। ये मैंने 20-25 पत्तियां केसर भिगा के रखी थी, वो मैं डाल रहा हूँ। इसकी जगह आप yellow food colour भी डाल सकते हैं, क्योंकि ये रसगुल्ले वाइट होंगे, अंदर ये हमें येलो कलर देना है। तो इस तरीके से इसे थोड़ा पका के एकदम थोड़ा गाढ़ा कर लेंगे, मावे जैसा कर लेंगे। देखिए इस तरीके से दो मिनट में ये करीब ऐसे हो गया है मावे जैसा। तो ये परफेक्ट परफेक्ट है। इसको हम नीचे उतार देते हैं, एक बर्तन के अंदर रख देते हैं ठंडा होने के लिए। इसे भी पाँच मिनट ठंडा होने देते हैं, उसके बाद हम चेक करेंगे और रसगुल्ले को हम एक बार चेक कर लेते हैं। देखिए रसगुल्ले को चेक कर रहे हैं, चाशनी करीब आधी रह, आधी से थोड़ी ज़्यादा रह गई है। तो इस तरीके से मैं एक बार पलट देता हूँ, बिल्कुल परफेक्ट बने। देखिए कितने बड़े बड़े बने हैं। और अब फिर से ढक्कन लगा देता हूँ और पाँच मिनट बाद चेक करेंगे। ये देखिए पाँच मिनट बाद मैं चेक कर रहा हूँ। ये देखिए चाशनी पकते पकते गाढ़ी हो चुकी है। अब ये परफेक्ट है, बिल्कुल गाढ़ी चाशनी। इस तरीके की जब चाशनी हो जाए तो आपको गैस से नीचे उतार लेना है और गैस बंद कर लेना है। करीब 25-30 मिनट लगते हैं इस प्रोसीजर के अंदर। देखिए इस तरीके इसी चाशनी के अंदर मैं नीचे उतार लेता हूँ गैस से और इसी चाशनी के अंदर हम 20 मिनट इसे ठंडा होने रहने देंगे ताकि अच्छे से चाशनी पी ले। अब हमारे पास जो हमने जो मावा बनाया था उसको भी थोड़ा सा मैश करके सॉफ्ट कर लेते हैं। आप मलाई भी डाल सकते हैं इसकी जगह, नहीं तो बाज़ार से आप मावा भी ला सकते हैं, वो भी डाल सकते हैं, नहीं तो मावा घर में बना के भी डाल सकते हैं। मैंने मावे का वीडियो भी बनाया है।
अब ये देखिए 20 मिनट ठंडा होने के बाद मैं इसको चाशनी के अंदर से, ये अच्छे से चाशनी पी के रेडी हो गए हैं, ठंडे भी हो गए हैं, तो मैं एक थाली के अंदर निकाल लेता हूँ और इस चाशनी को एक बार मैं साइड में कर देता हूँ। ये चाशनी आप कोई मीठा चीला वगैरह बनाने के लिए काम में ले सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट है एकदम, ये बिल्कुल जालीदार है। तो अब हम क्या करेंगे, एक चाकू की मदद से इनको बीच से काट लेंगे। ये मतलब चाशनी, गाढ़ी चाशनी के अंदर रहने की वजह से ये थोड़े हार्ड हो गए, मतलब सॉफ्ट तो है खाने में, लेकिन ये थोड़े हार्ड है। रसगुल्ले के जैसे स्पंज नहीं है। रसगुल्ले को हम तुरंत निकाल देते हैं, ठंडी चाशनी में डाल देते हैं तो स्पंजी हो जाते हैं। ये देखिए इनको इस तरीके से कटिंग कर लेनी है बीच से सारे पीसेस की, ताकि हम मलाई इसके अंदर लगा सके जो हमने मावा बनाया है। अब जो मावा बनाया था वो हम इसके अंदर लगा देते हैं। पीस को उठाते हैं, डबल कर लिया और मावा थोड़ा सा लेंगे, ज़्यादा नहीं लगाना है आपको, मावा बिल्कुल फीका रखना है क्योंकि इसके अंदर चाशनी, गाढ़ी चाशनी है तो मीठा अपने आप ये हो जाएगा और परफेक्ट मीठा लगेगा। अच्छा, इसके मावे के अंदर मीठा डाल देंगे ना तो ये ज़्यादा मीठा हो जाएगा। तो देखिए इसी तरीके से सब सबके बीच में आपको इस तरीके से ये येलो कलर का मावा आपको अच्छी तरीके से लगा लेना है। इस तरीके से लगा के इन्हें बंद कर देना है और अच्छी तरीके से डेकोरेशन करना है, बार बार ज़्यादा दिखे नहीं। इस तरीके से देखिए बिल्कुल परफेक्ट। इसी तरीके से सबके मैंने मावे से भर लिए, पूरा मावा यूज हो चुका है। और अब मैं जो गोल वाले हैं उसकी कटिंग कर लेता हूँ। देखिए दोस्तों 1 लीटर दूध के अंदर इतनी सारी मिठाई बन गई है और कुछ भी नहीं है, थोड़ा सा टाइम लगता है और बहुत ही सिंपल है। छेना बनाने का आप ज़रूर ध्यान रखिए। अब मैं इनको डेकोरेट कर देता हूँ। चलिए सबसे पहले तो मैं इन पे थोड़ा थोड़ा वर्क लगा देता हूँ। एक वर्क को मैंने ऐसे लगाया। मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगा कि आप वर्क लगाइए, आपकी इच्छा है तो लगाइए, नहीं तो आपकी पसंद के ऊपर डिपेंड करता है। तो मैंने थोड़ा थोड़ा वर्क लगा दिया क्योंकि इस मिठाई के अंदर अच्छा लगता है। और मैंने पिस्ते को भिगा के छिलका हटा लिया था उसका, और वो मैं इसके ऊपर एक एक लगा देता हूँ। ये fruit jelly है, बाज़ार में 1 रुपये के अंदर मिलती है। इसको मैंने, ये मैंने चेरी वाली लेके आया हूँ, इनको मैंने काट के छोटे छोटे पीसेस में कर लिया 2 fruit jelly को। मैंने पूरी तरह डेकोरेट कर दिया है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगा। पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। और देखिए कितनी अच्छी लग रही है, 1 लीटर दूध के अंदर इतनी सारी मिठाई बन जाती है। देखिए कितनी शानदार लग रही है देखने में, देख के खाने का मन करता है, ऐसी मिठाई है। और गर्मियों में आप इसे ठंडा करके खाइए फ्रिज में रख के, सर्दियों में आप ऐसे ही खा सकते हैं। किसी भी त्यौहार में बनाइए, जब मन करे आप, दीपावली होली कभी भी जब जी चाहे बनाइए, बनाते रहिए, खाते रहिए, बताते रहिए। मिलता हूँ फिर मैं नई रेसिपी के साथ।